हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel the job portal and online सेवा में, जहां मिलता है आपको ऑनलाइन सॉल्यूशन। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं CSIR की तरफ से न्यू वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। CSIR का जो फुल फॉर्म है वो है counselling of scientific and industrial research, और हिंदी में बोले तो वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद। तो CSIR की तरफ से जो न्यू वैकेंसी निकाली गई है, क्या है पोस्ट का नाम, स्टार्टिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, सारी जानकारी आपको मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर आप नए चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको पूरा एडवर्टाइजमेंट बताने वाला हूँ इसका, वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद। और यहाँ पर जो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होने हैं वो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी NTA द्वारा होने हैं। तो ठीक है, यहाँ पे चलिए हम बात करते हैं इन्फॉर्मेशन की कि यहाँ पर क्या क्या जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है। Joint CSIR UGC NET examination June 2021, ठीक है, तो यहाँ पर जून 2021 के लिए ये जो फॉर्म है फिलअप होने वाले हैं और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा ये फॉर्म फिलअप होंगे। कैसे फिलअप करना है यहाँ पर पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। आप बस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप नए चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं important information and dates at a glance, ठीक है। तो यहाँ पे डेट्स की हम सबसे पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पे कब से स्टार्ट होने वाले हैं और लास्ट डेट क्या है। Name of the examination, online registration and submission of application form through NTA website. और यहाँ पर जो डेट रखी गई है वो तीन दिसंबर 2021 से लेकर दो जनवरी 2022 तक है, ठीक है। तो तीन दिसंबर से ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुके हैं और दो जनवरी इसकी लास्ट डेट है। दो जनवरी 2022 को ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप फॉर्म भर सकते हैं। Last date for successful transaction, यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन की लास्ट डेट रखी गई है वो है तीन जनवरी दो हज़ार इक्कीस। सॉरी, यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हुआ है, तीन जनवरी दो हज़ार बाईस है यहाँ पर, और तीन जनवरी 2022 तक आप जो है ट्रांजैक्शन इसका कर सकते हैं, फ़ीस पेमेंट इसकी कर सकते हैं। फ़ीस की हम यहाँ बात करें कितनी फ़ीस आपकी लगने वाली है अगर आप ये फॉर्म फिलअप करेंगे तो fee payable for joint CSIR UGC NET June 2021 through net banking, debit card, credit card, UPI wallet, ठीक है। तो आप net banking, debit card, credit card से भी आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। हम कैटेगरी वाइज यहाँ पर फीस आपको बताने वाले हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं या फिर जनरल EWS category से हैं तो यहाँ पर वन थाउजेंड रुपये का आपका चार्ज लगेगा। अगर आप OBC NCL category से, नॉन क्रीमी लेयर से, तो पाँच सौ रुपये का यहाँ पर चार्ज लगेगा। अगर आप SC ST category से तो ढाई सौ रुपये का चार्ज है, और अगर आप थर्ड जेंडर कैटेगरी से है तो ढाई सौ रुपये का चार्ज है।
और अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से पर्सन विद डिसेबिलिटी, तो यहाँ पर आपका कोई चार्ज नहीं लगने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको फ़ीस का भी विशेष तौर पर ध्यान रखना है। उसके बाद हम यहाँ पे बात करें आ, क्या यहाँ पर जो है correction in the particular of application form online. ठीक है, तो अगर आपको करेक्शन करना है फॉर्म में, जो आपने फॉर्म फिलअप कर किया है, अगर आप वो बाय मिस्टेक गलत भर देते हैं या कुछ मिस्टेक हो जाती है, तो इसकी डेट यहाँ पर रखी गई है पाँच एक दो हज़ार बाईस से लेकर नौ एक दो हज़ार बाईस तक। ठीक है, तो पाँच जनवरी से इसमें करेक्शन स्टार्ट हो जाएंगे। डाउनलोडिंग ऑफ एडमिट कार्ड, तो यहाँ पर to be announced late through website. ठीक है, तो वेबसाइट के थ्रू यहाँ पर जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का अनाउंसमेंट होगा, तो आपको बार बार जो है वेबसाइट को चेक करना है। मोड ऑफ एग्जामिनेशन सीबीटी, यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहेगा। Pattern of examination MCQ multiple choice question के पैटर्न पर रहेगा। ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन 180 मिनट की यहाँ पर ड्यूरेशन रहेगी, मतलब तीन घंटे का आपका जो है एग्जाम पेपर रहेगा। डेट ऑफ एग्जामिनेशन, तो यहाँ पे 29 जनवरी, 5 फरवरी और 6 फरवरी 2022 को इसका एग्ज़ाम शेड्यूल किए गए हैं। ये खैर चेंज हो सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल में यही है। टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन, तो शिफ्ट वन जो कि नौ सुबह नौ बजे से बारह बजे तक की रहेगी और शिफ्ट टू जो कि दोपहर के तीन बजे से शाम के छः बजे तक रहेगी। सेंटर डेट एंड शिफ्ट, तो ये आपको आपके एडमिट कार्ड में मिल जाएंगे कहाँ पे आपका सेंटर रहेगा। ठीक है, तो आप जो वेबसाइट है, वेबसाइट है C S I R net dot N T A dot N I C या फिर डायरेक्ट जो एन टी की वेबसाइट है आप वहाँ पर जाकर सारी जानकारी देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलिए हम यहाँ पे बात करें candidate can apply for joint C S I R U G C NET June 2021 through online mode. ठीक है, तो यहाँ पे फॉर्म जो फिलअप होने हैं वो ऑनलाइन फिलअप होने हैं और जो वेबसाइट है इस वेबसाइट से आप कर सकते हैं या फिर एन टी की जो वेबसाइट है उससे direct online form fill up कर सकते हैं। Only one application is to be submitted by a candidate, एक कैंडिडेट के द्वारा एक ही एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट की जाएगी। Candidate must ensure that email address and mobile number provided in the online application form are their own as all information communication. ठीक है, तो आपके पास एक वैलिड ईमेल एड्रेस होना चाहिए और अपना एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, क्योंकि आप जब फॉर्म भरेंगे तो आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस उसमें डालना होगा और उसी मोबाइल नंबर ईमेल एड्रेस पे आपके ओटीपी आएंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट है इंस्ट्रक्शन में instruction for online application form. ठीक है, अगर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए हैं। चलिए हम अब बात कर लेते हैं कैसे आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना है। यहाँ पे स्टेप्स दी गई है, स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूँ। डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, आपको सबसे पहले अपने जो एडवर्टाइजमेंट है CSIR का, इसको डाउनलोड कर लेना है, इसको पूरी तरह अच्छे से पढ़ लेना है, उसके बाद ही अप्लाई करना है।
तो यहाँ पे क्या क्या स्टेप्स है? स्टेप फर्स्ट है, सबसे पहले तो आपको apply for online registration using unique email ID और मोबाइल नंबर। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है और वो रजिस्ट्रेशन होगा आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर से। फिर स्टेप टू में आपको fill in the online application form and note down the system generated application, ठीक है। तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है जिसमें आपको अपनी पूरी जानकारी डाल, डाल, डालनी है, पर्सनल डिटेल्स, नाम, date of birth, father name, mother name, ठीक है। और आपको एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा, वो एप्लीकेशन नंबर जनरेट आपको नोट डाउन कर लेना है। स्टेप थ्री जिसमें आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। अपलोड यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उसमें सबसे पहले आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है जिसकी साइज़ 10 से 200 के बी होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है जिसकी साइज़ 4 से 30 के बी होना चाहिए। फिर ड्यूअली वेरीफाइड रिजल्ट आपको अपलोड करना है जिसकी साइज़ 50 से 500 के बी होने चाहिए। कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर आप एस सी, एस टी और ओ बी सी या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हैं तो यहाँ पे 50 से 300 के बी का आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना है। अगर आप पी डब्ल्यू डी पर्सन है तो यहाँ पे आपका पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट लगेगा जो कि साइज़ में 50 से 300 के बी होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद स्टेप फोर आती है जिसमें आपको फीस पेमेंट करनी है जो कि आप net banking, credit card, debit card से कर सकते हैं या फिर यूपीआई के माध्यम से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चार स्टेप है, ये चार स्टेप आप अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं अच्छी तरह से तो आप ये फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। उसके बाद download, save and print copies of confirmation page after successful remittance of fees and copies safely for future preference, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो फॉर्म आप फिलअप करेंगे उसका एक प्रिंट आउट आपको निकाल लेना है और अपने पास रख लेना है। All the four steps can be done together और एट सेपरेट टाइम, ठीक है। तो आपको चारों स्टेप्स कंप्लीट करना है। PWD candidate are exempted from payment of fees. अगर अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो यहाँ पे आपका कोई फीस पेमेंट नहीं लगने वाला है। All the steps, all the four step can be done together और at separate timing. After the submission of online application form, confirmation page of the application form should be downloaded and a printout of the same may be retained for future reference, ठीक है। तो आपका यही सेम वही बातें हैं कि आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म आप फिलअप कर देंगे उसके बाद एक प्रिंट आउट आपको निकाल कर अपने पास रख लेना है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें मैंने आपको सब बता दिया है लगभग, और इसके बाद हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि इसमें क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए अगर आप इस अप्लाई करना चाहते हैं इसमें तो, ठीक है दोस्तों। तो आप वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए, यहाँ पे मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की हम यहाँ पे बात करने वाले क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। तो आपके पास या तो एमएससी होना चाहिए या फिर इक्विवेलेंट डिग्री होना चाहिए, integrated B S M S, B S four years, B E, B tech, B pharma, M B B S with at least fifty five percent, ठीक है। तो 55% के साथ में आपके पास ये डिग्रीज होना चाहिए कोई भी एक। और अगर आपके पास आप S C S T candidate है तो आपका 50% मार्क्स के साथ भी ये जो डिग्री है वो चलेगा।
Candidate enrolled for MSc or having completed 10 plus 2 plus 3 year of the above qualifying examination as on the closing date of online submission of application form are also eligible. ठीक है, candidate possessing only bachelor degree are eligible to apply online for junior research fellowship. ठीक है, JRF की यहाँ पर जो है वैकेंसी निकली है, पोस्ट का नाम है junior research fellowship and not for lectureship LS और assistant professor. ठीक है, और एक वैकेंसी और है यहाँ पर जो है लेक्चरशिप LS जिसको शॉर्ट में बोलते हैं, और assistant professor की। BE, BS, BTech, B pharma, MBBS final year result awaited candidate are eligible. ठीक है, अगर आप फाइनल ईयर में हैं और या फिर आपका रिजल्ट अवेटेड है, ठीक है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और this candidate मतलब जो फाइनल ईयर वाले हैं, this candidate will not be eligible for lectureship assistant professor. ठीक है, सिर्फ आप जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए अप्लाई कर पाएंगे। BSc honours final year result awaited candidate are not eligible to apply. ठीक है, और अगर आप बीएससी फाइनल ईयर या रिजल्ट अवेटेड कैंडिडेट है तो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो वैकेंसी का नाम है जूनियर रिसर्च फेलोशिप और इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अपर एज लिमिट की हम यहाँ बात करें, JRF के लिए मैक्सिमम 28 साल है और लेक्चरशिप LS से या फिर assistant professor के लिए यहाँ पर कोई अपर एज लिमिट नहीं रखी गई है। ठीक है, सिर्फ JRF के लिए यहाँ पर 5 साल का जो है उसमें एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। मोड ऑफ एग्जामिनेशन जो कि ऑनलाइन होना है, कंप्यूटर CBT test जिसको बोलते हैं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट CBT के मोड में होना है। पैटर्न ऑफ क्वेश्चन पेपर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या सिलेबस है यहाँ पर, तो आप सिलेबस के हिसाब से अपनी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर पूरा सिलेबस दिया हुआ है, आप चाहे तो इस सिलेबस के हिसाब से ही अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। सब्जेक्ट कोड भी यहाँ पर दिया गया है, सब्जेक्ट कोड कौन से कोड का कौन सा सब्जेक्ट यहाँ पर रखा गया है। ठीक है, उसके बाद इम्पोर्टेंट टाइमिंग जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, सारी जानकारी मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता दी है यहाँ पर कि आपकी यहाँ पे स्टार्टिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, एग्ज़ाम की डेट्स क्या हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन एंड एप्लीकेशन प्रोसेस है, तो यहाँ पर भी रजिस्ट्रेशन और एप्लीकेशन प्रोसेस बताई गई है कि कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे आपको जो है अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। इंस्ट्रक्शन भी यहाँ पर दिए हैं। आप बस जो ऑनलाइन वेबसाइट है CSIR की वहाँ पर या फिर NTA की जो वेबसाइट है उस पर जाकर ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको NTA की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, यहीं से आप डायरेक्ट CSIR का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा। न्यू रजिस्ट्रेशन की यहाँ पर देखिए फॉर्म फिलअप करने की आ, क्या स्टेप्स है, स्टेप्स To online apply, apply for online registration. सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, फिर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, फिर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, फिर एग्जामिनेशन फ़ीस जो है फ़ीस पेमेंट करना है, ठीक है। अब न्यू रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पे जो न्यू रजिस्ट्रेशन वाला ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे एक एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगा, उसको फिलअप करना है। आपको रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। उस रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड से आपको यहाँ पर जो है एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड से अपना जो है ये अकाउंट लॉगिन कर लेना है, साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके। उसके बाद फिर आपको अपने सारे डिटेल्स डालनी है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, फीस पेमेंट कर देना है। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है। अगर वीडियो पसंद आया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, ताकि आने वाली हर वीडियो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। मिलते हैं हम आपसे फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।